हेलो दोस्तों, SMART ACCOUNTING RSNR के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मैं मोहन सुथार, स्मार्ट कंप्यूटर्स रायसिंहनगर से। तो दोस्तों, जब से मार्केट में ये हलचल हुई है कि अब Tally dot E R P nine accounting software बंद होने वाला है, इसकी जगह टैली कंपनी एक Tally Prime के नाम से नया सॉफ्टवेयर लॉन्च करने वाली है। तो दोस्तों, तब से बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास मैसेज आ रहे हैं, लेकिन सभी का एक ही सवाल है भी कि टैली सॉफ्टवेयर ने जो अपना नया Tally Prime के नाम से सॉफ्टवेयर लॉन्च करने वाली है, तो क्या Tally Prime के आने के बाद Tally dot E R P nine software का क्या होगा। यो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने Tally dot E R P nine का कोर्स कर रखा है या अभी प्रेजेंट टाइम में कर भी रहे हैं, तो क्या उनकी करी कराई मेहनत बेकार होने वाली है? या जिन्होंने Tally dot E R P nine software सीख कर जो सर्टिफिकेट प्राप्त कर रखा है, तो क्या वो भी यूजलेस हो जाएगा? किस टाइप के स्टूडेंट्स को परेशानी होएगी और किस टाइप के स्टूडेंट को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पॉइंट टू पॉइंट सब सारे डाउट हम क्लियर करने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को एंड तक पूरा देखें ताकि आपके सारे डाउट है जो क्लियर हो जाए। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे उनसे आपके डाउट्स का रिप्लाई देने की। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक कर लें, ताकि हमारी टेलीविजी मार्ग और अकाउंटिंग और टैक्सेशन से रिलेटेड नई नई अपडेशन और जो जानकारी होती है हम इस चैनल के माध्यम से देते रहते हैं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ही वीडियो। तो दोस्तों, ये कोई पहली बार नहीं हो रहा भी टैली सॉफ्टवेयर कंपनी ने अपने एप्लीकेशन में चेंजिंग कर रही है। अगर हम टैली के हिस्ट्री की बात करें तो आप देख सकते हो भी टैली सॉफ्टवेयर ने सबसे पहले 1986 में एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया था जिसका नाम था टैली 4.5, जिसकी कंपनी ने 1986 में से बनाया था और मार्केट में से 1988 में लॉन्च किया गया था, जो कि 1996 तक चला था। ये एम एस डोस बेसिस पे वर्क करता था, यानी कि ये विंडो 98 या 95 या इससे पहले की जो विंडो थी उसी पे ही ये वर्क करता था। और इस सॉफ्टवेयर में यानी कि टैली 4.5 में केवल आप अकाउंट्स को ही मेंटेन कर सकते थे, इसमें आप स्टॉक आइटम को मेंटेन नहीं कर सकते थे। लेकिन जैसे जैसे कस्टमर की डिमांड बढ़ी वैसे वैसे टैली कंपनी ने 4.5 को बंद करके और उसके बाद एक नया रिलीज़ ओपन किया, यानी कि नया सेटअप तैयार किया जिसका नाम उन्होंने रखा टैली 5.4, जो कि 1996 से लेके 2000 तक चला। तो ये एक विंडो बेसिस पे शुरुआत हो चुकी थी यहाँ से। और उसके बाद में धीरे धीरे जो भी इनको कमी लगने लगी अपने सॉफ्टवेयर में, वो उनकी कमी उन्होंने अपने नेक्स्ट सेटअप जो कि 6.3 उन्होंने लॉन्च किया था सन 2000 में, जो 2004 तक ये चला था। तो इसमें जो फोर फाइव पॉइंट फोर में जो कुछ कमी थी वो इस 6.3 में पूरी कर दी गई। और उसके बाद में जब से गवर्नमेंट ने वेट, टीडीएस और टीसीएस के टैक्सेशन के रूल चेंजिंग किए, तो उसके बाद अपनों ने एक नया सेटअप लॉन्च किया टैली ने, जिसका नाम था टैली 7.2। दो दो हज़ार से लेके और 2000 ये समथिंग 2007-8 तक ये चला था। और उसके बाद में टैली 8.1 आ गया। और उसके बाद में इसी तरह धीरे धीरे मतलब जिस जिस सेटअप में इनको कस्टमर की डिमांड के अनुसार कोई कमी इनको लगती गई, वो इन्होंने नेक्स्ट सेटअप में इनका भरपाई इसकी पूरी करते गए। लेकिन कंपनी ने लास्ट में आते आते एक अपना लास्ट वर्जन तैयार किया था Tally dot E R P nine. भी कंपनी ने ये बोला भी अब इसके बाद में अगर किसी भी टाइप की कोई चेंजिंग होती है तो सॉफ्टवेयर का नाम है जो Tally dot E R P nine ही रहेगा, और इसमें जो भी अब चेंजिंग होगी वो इस रिलीज़ के थ्रू हम इसका अपडेशन देते रहेंगे। यानी कि पहले तो क्या था, जब 5.4 में जो भी कुछ कस्टमर की डिमांड थी तो उसको नया सेटअप का नाम दे देते थे 6.3 का, और 6.3 में जो कमी थी उसको 7.2 में पूरा किया गया। तो इस तरीके से लास्ट में इन्होंने Tally dot E R P nine यानी कि E R P E R P nine की full form enterprise resource planning, ये सन 2009 से लेके और अभी तक यानी कि अक्टूबर 2020 तक ये रनिंग में चल रही है। इसमें जो भी अपडेशन आई थी वो इन्होंने रिलीज़ के थ्रू अपडेशन देते गए। और सबसे पहला release Tally dot E R P nine का था वो था 1.1, और आज के टाइम में जो लेटेस्ट चल रहा है वो 6.6.3 का, यानी कि इसमें टैली सॉफ्टवेयर का नाम इन्होंने चेंजिंग नहीं किया, जो भी चेंजिंग करी वो अपने रिलीज इन्होंने चेंज करते गए। तो दोस्तों ये सब कुछ एक कस्टमर की और एक समय की ज़रूरत के अनुसार इनको चेंजिंग करना ज़रूरी भी था। और ये कोई टैली सॉफ्टवेयर अकेला सॉफ्टवेयर नहीं है टैली कंपनी जो अपने सॉफ्टवेयर में चेंजिंग करती है। हर टाइप की कंपनी जो होती है समय की ज़रूरत के अनुसार, कस्टमर की डिमांड के अनुसार ये अपने ऐप में एडिटिंग करती रहती है, जो कि एक बहुत ज़रूरी भी है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं भी जिन्होंने Tally dot E R P nine software में काम करना सीखा था, तो क्या अब उन्हें टैली प्राइम पर अलग से उनको कोर्स करना पड़ेगा या अलग से उनको टाइम देना पड़ेगा? तो दोस्तों अगर इस वीडियो को कोई टैली का बिल्कुल फ्रेशर स्टूडेंट देख रहा है तो उसकी जानकारी के लिए मैं बता दूं भी टैली सॉफ्टवेयर ने अपने सॉफ्टवेयर का एक लेआउट चेंज किया है, जिसे हम ये बोल सकते हैं भी उन्होंने अपने सॉफ्टवेयर का एक डिज़ाइन चेंज किया है। कोई अकाउंट्स के रूल चेंजिंग नहीं हुए हैं। अकाउंट्स के रूल आज भी 500 साल पहले वही थे और आने वाले समय में भी वही रहेंगे। सॉफ्टवेयर आपके बदलते रहेंगे, इसी तरीके से चेंजिंग होती रहेगी। आज Tally E R P nine है, कल को टैली प्राइम आएगा, उसके बाद हो सकता है टैली प्राइम बंद होके कोई और वर्जन भी, नया वर्जन भी लॉन्च कर सकती है कंपनी। तो ये सब कुछ चलता रहेगा लाइफ में, लेकिन आपको केवल अपने अकाउंटिंग को फोकस करना है।
कोई डिफरेंस नहीं है, जितना मर्जी लेआउट चेंज करे कंपनी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जिस चीज़ की डिमांड हमें है वो सॉफ्टवेयर हमें अवेलेबल करवा के देगी वो टेली कंपनी उस सॉफ्टवेयर में। अगर आपको टेली में प्रैक्टिस है, आप अकाउंट्स की अच्छी तरीके से practice Tally dot E R P nine software में आपने कर रखी है प्रैक्टिकल वाउचर्स के साथ, तो आपको Tally Prime में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपने कोई एज ए बुक्स नॉलेज लिया हुआ है टेली का, यानी कि आपने बुक्स से टेली सीखी है, तो आप चाहे टेली ई आर पी नाइन कर लो चाहे Tally Prime सीख लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये एक केवल जिन्होंने प्रैक्टिकल वर्क करके देखा हुआ है Tally dot E R P nine accounting software में या किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में, तो उसके लिए ये कोई टेंशन वाली बात नहीं है। कोई सर्टिफिकेट आपके लिए कोई ज़्यादा मायने नहीं रखता। मैं दोनों में आपको यहाँ पे डिफरेंस भी बताऊंगा। इससे पहले इन दोनों में क्या डिफरेंस है इसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी आप जरूर देखें। उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है और ऊपर आपको आई बटन पर भी मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं Tally Prime को भी ओपन करूँगा। तो Tally Prime को हम ओपन करेंगे तो जैसा Tally dot E R P nine में ये लाइसेंस से संबंधित जो इन्फॉर्मेशन हमारे सामने इस तरीके से खुल के आती है, तो वो अब Tally Prime में इस तरीके से आएगी। यानी कि आपके सामने ये कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे भी आप कौन से ऑप्शन में Tally Prime को रन करवाना चाहते हो। तो सबसे पहला है कंटिन्यू इन एजुकेशनल मोड, यानी कि आपने डेमो को डाउनलोड किया है, आपके पास कोई लाइसेंस वर्जन नहीं है, आप केवल प्रैक्टिस के लिए इसको डाउनलोड किया है, तो आपको ये एजुकेशनल मोड में रन कराना पड़ेगा। सेकंड आता है इसमें यूज लाइसेंस फ्रॉम नेटवर्क, भी आप नेटवर्क के थ्रू लाइसेंस यूज करके रन कराना चाहते हो, या रीएक्टिव एग्जिस्ट लाइसेंस, यानी कि आपने Tally dot E R P nine software already आपने परचेज करके रखा हुआ है, वही जो लाइसेंस है उसी लाइसेंस के थ्रू आप इसको रन कराना चाहते हो तो। और फोर्थ इसमें आता है एक्टिव न्यू लाइसेंस, यानी कि आपके पास पुराना कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, आप फर्स्ट टाइम टेली को परचेज कर रहे हो तो आपको फर्स्ट टाइम इसके लिए एक्टिव करना पड़ेगा। जैसा कि आप इसमें देख सकते हो सेम वही ऑप्शन इसमें आएगा, active your licence, reactive, get a rental licence, तो इस तरीके से ये वर्क इन एजुकेशनल मोड, तो कुछ इस तरीके का ही कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर है। तो हम इसे एक बार एजुकेशनल मोड में हम रन कर रहे हैं, और जैसे हम एजुकेशनल मोड में रन करेंगे तो सिंपल वही एक लेआउट आपके सामने आएगा जैसा टेली ई आर पी नाइन में आता है। आप देख सकते हैं भी थोड़ा सा आपको अपना एक कॉमन सेंस रखना है भी यहाँ पर जो सिलेक्ट कंपनी या login remote user create company जो आ रहा है Tally Prime में अब ये डायरेक्टली इसी तरीके से आएगा। आपको अपनी कंपनी सेलेक्ट करनी है इसमें से, तो आपको अपनी कंपनी इसमें से सेलेक्ट करनी पड़ेगी, या आप नई कंपनी क्रिएट करना चाहते हो तो आपके सामने यहाँ पे एक क्रिएट कंपनी का ऑप्शन यहीं दे दिया गया है, आप यहीं से क्रिएट कर सकते हो। और टेली ई आर पी नाइन में आपको सिलेक्ट के लिए सिलेक्ट पे जाना पड़ेगा और क्रिएट करने के लिए आप क्रिएट पे जाते थे।
तो दोस्तों ये बिल्कुल एक सिंपल सा ही है, कोई चेंजिंग करी है इन्होंने, कोई ज़्यादा ये नहीं है कोई अकाउंट्स के रूल उन्होंने चेंज कर दिए हों। सेम जो वाउचर आप पहले यूज़ करते थे वही वाउचर अब Tally Prime में भी यूज होएंगे, वो भी हम देखेंगे। तो इसके लिए मैं सेलेक्ट कंपनी पर और इसमें एक मेरी कंपनी को मैं ओपन करूँगा। इसमें से कोई मैं एक कंपनी ओपन कर लूँगा मैं, जैसे ये मैंने कंपनी ओपन कर ली और Tally Prime में भी एक मैं कंपनी को ओपन करूँगा। तो इस तरीके का लेआउट इसमें आ जाएगा और सेम इसी तरीके का लेआउट है जो इसमें आ जाएगा। और TallyERP9 में अकाउंट्स यानी कि लेजर क्रिएट करना या स्टॉक आइटम से संबंधित कोई स्टॉक आइटम, यूनिट्स या ग्रुप क्रिएट करना, वो इस तरीके से आ रहा है अभी TallyERP9 में। और जब Tally Prime आएगा तो उसमें ये कुछ इस तरीके से आएगा, यानी कि मास्टर्स मेन्यू वही रहेगा, इसमें अकाउंट्स इन्फो और इन्वेंट्री इन्फो का ऑप्शन यहाँ से हटाया हुआ है। तो क्रिएट अगर आपको करना है तो आप क्रिएट पे जैसे क्लिक करोगे तो इसमें दोनों ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, अकाउंटिंग से संबंधित और इन्वेंट्री से संबंधित। आप यहाँ से लेजर भी क्रिएट कर सकते हो, यहाँ से स्टॉक आइटम भी क्रिएट कर सकते हो, यूनिट भी क्रिएट कर सकते हो। तो दोस्तों जिस स्टूडेंट्स ने टैली को अच्छी तरीके से प्रैक्टिकली रूप से अध्ययन इसका किया हुआ है तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ उसको अपनी कमांड्स है वो मजबूत रखनी है। यानी कि हम क्रिएट का मतलब क्या होता है, लेजर्स का मतलब क्या होता है, ग्रुप्स का मतलब क्या होता है, या यूनिट का किसको बोलते हैं, गोडाउन्स किस लिए क्रिएट करते हैं, परचेज वाउचर क्या होता है, सेल वाउचर क्या होता है। अगर इनको प्रैक्टिकली रूप का इसका नॉलेज है इन वाउचर्स का तो उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, चाहे वो Tally Prime हो चाहे वो अदर कोई भी किसी भी नाम से चाहे इसको लॉन्च कर दे, क्योंकि हमें पता है भी जो परचेज वाउचर है वो परचेज वाउचर में उसकी एंट्री होनी है और जो सेल वाउचर है उसकी सेल वाउचर में एंट्री होनी है। तो प्रैक्टिस किए हुए टैली स्टूडेंट के लिए कोई टेंशन नहीं है। और जिन्हों जिन स्टूडेंट ने केवल फॉर्मेलिटी के लिए बुक्स नॉलेज से टैली का सॉफ्ट कोर्स उन्होंने कर रखा है तो उनके लिए एक बहुत बड़ी नई चीज़ हो जाएगी। तो दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस कन्फ्यूजन में बिल्कुल भी मत रहें भी अगर आपने टैली सॉफ्टवेयर सीख रखा है तो आपको Tally Prime में कोई प्रॉब्लम आने वाली है, ऐसा कुछ भी नहीं है। भी अगर आपने कोई TallyERP9 software सीख के सर्टिफिकेट अगर आपने ले रखा है तो वो सर्टिफिकेट आप किसी कंपनी में जाओगे, अगर वहाँ पे आपको Tally Prime में अगर वर्क करने को मिले तो भी आपका काम आ जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो कैसे लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो ऐसे लाइक शेयर भी ज़रूर कर देना। तो दोस्तों हम इस चैनल पर हम Tally Prime में बिल्कुल जीरो लेवल से लेके और एडवांस लेवल तक हम टैली का पूरा कोर्स हम सीखेंगे अलग-अलग पार्ट्स में।
यानी कि टैली में कंपनी क्रिएट करने से लेके उसमें लेज़र स्टॉक आइटम क्रिएट करने से लेके ग्रुप्स क्रिएट करने से लेके इसमें वाउचर एंट्री लेके और टैक्सेशन से संबंधित जो भी वर्किंग हमारी रहती है, भी G S T R one हम कैसे तैयार करेंगे, G S T R three भी क्या होती है, जी एस टी आर टू क्या होती है, टी सी एस की रिटर्न कैसे तैयार होती है, टी डी एस की रिटर्न कैसे होती है, ये सब कुछ हम यानी कि बेसिक टू एडवांस लेवल की तरफ इसका एक सीरीज हम शुरू करने वाले हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।